जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हाल ही में KGF Chapter 2 का टीजर रिलीज हो गया है जिसमें हमें रॉकी भाई के रूप में नजरा आए रॉकिंग स्टार यश का एक अलग ही अंदाज देखने को मिला है टीजर में जब ये अपनी बंदूक से सिगरेट जलाते हैं तो इनके चहरे पर जो तेवर थे उसने सभी के दिलों को जीत लिया है और अब जब ट्रेलर में इनकी ये चोटी सी जलक इतनी दमदार है तो पूरी फिल्म में इनका अवतार और भी ज्यादा रावडी और दबंग नजराने वाला है लेकिन आप इनके बारे में तो सब जानते होंगे पर क्या आप इनकी पत्नी के बारे में जानते हैं कि वो कौन हैं क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं इन सभी बातों की जानकारी आज हम आपको हमारी इस वीडियो के जरिये ही देने वाले हैं तो चलिए बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं आज की हमारी इस वीडियो को बॉलिवुड साउथ इंडस्ट्री तक अपनी पहचान बना चुके रॉकी भाई नाम से मशूर हुए अभिनेता यश करनाटक के हसन जिले की एक मिडल क्लास फामिली से तालुक रखते हैं जिनका असली नाम नवीन कुमार गौडा है इनका जन्म आठ जन्वरी 1986 को करनाटक के हसन जिले में हुआ था पर इन्होंने अपनी सारी पढ़ाई मैसूर से पूरी की अगर बात करें इनके स्ट्रगलिंग करियर के बारे में तो इन्होंने अपने बच्पन में ही सोच लिया था कि ये बड़े होकर एक आक्टर ही बनेंगे इसलिए मैसूर से अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद ये बंगलूरू अपनी आक्टिंग का ड्रीम पूरा करने आ गए इन्होंने यहां बेन का थियेटर को जॉइन कर लिया और अपनी आक्टिंग की पढ़ाई पूरी की आक्टिंग की पढ़ाई पूरी करने के बाद इन्हों ने अपने करियर की शिरुआत नंदा को गुकौला नाम के कंणड TV सीरियल से की थी जिसके बाद इन्होंने काफी सारे TV शोज में काम किया इन्हीं शोज में इनके बहतरीन प्रदशन को देखते हुए साल दोजार आठ में इन्हें कन्नर फिल्म मोगिना मनिसू में बतौर सहाय कभिनेता काम करने का मौका मिला इस अफसर को सुवीकार करते हुए इन्होंने उस फिल्म के साथ बड़े परदे पर अपना कदम रखा फिल्म में इनके बहतरीन प्रदर्शन को देखते हुए इनकी अगली फिल्म में बतौर मुख्य अभिनेता कास्ट कर लिया गया जिसका नाम था रौकी उस फिल्म में इन्होंने पहली बार बतौर मुखय अभेनेता काम किया था और लोगों से खूप सा रहना हासिल की थी इसके बाद इन्होंने एक के बाद एक कई फिल्मों में काम किया जिन में गूगली, मास्टर पीस, राजा हुली, गजा केसरी और लखी जैसी बहतरीन फिल्म में शामिल है पर इन्हें इनकी असली पहचान साल 2018 में आई फिल्म केजी एफ चाप्टर वन से ही मिली थी जिसमें रावडी और दबंग रौकी भाई का किरदार निभा कर इन्होंने लोगों से खुब वावा ही हासल कर ली थी जिसके बाद इसी बहतरीन फिल्म के सेकंड पार्ट केजी एफ चाप्टर टू में नजर आने वाले हैं लेकिन अगर बात करें इस दमदार अभिनेता की पत्नी के बारे में तो आपको बता दें कि इनकी पत्नी का नाम राधिका पंडित है और ये भी पेशे से एक अभिनेतरी ही हैं जिन्होंने मोगिनी मसू और ड्रामा जैसी फिल्मों में काम किया है पर शादी के बाद इन्होंने अक्टिंग करियर को विराम दे दिया था और बतावर हाउस वाइफ अपना घर संभालने लगी वहीं बाग करें इनकी लव लाइफ की तो आपको बता दें इन्होंने अपनी पूरी जिन्दगी में केवल एक ही लड़की से प्यार किया जो आज इनकी पत्नी है और जिनका नाम राधिका पंडित है जिनसे इनकी मुलाकात मिस्टर और मिस्स रामाचारी फिल्म के दौरान हुई थी जिसमें इन्होंने इनके ऑपोजिट काम किया था फिल्म में साथ काम करते करते ये इन से प्यार कर बैठे और वहीं वो भी इनके अच्छे स्वभाव पर अपना दिल हार बैठी जिसके बाद करीब दो साल तक एक दूसरे को डेट करने के बाद साल 2016 में आखिरकार दोनों ने शादी कर ली और वरतमान में दोनों की इसी शादी को करीब चार साल बीत चुके हैं और इन बीते सालों में इन दोनों के दो बच्चे भी हो चुके हैं जिन में से एक दो साल की बेटी आई रहे हैं और एक एक साल का बेटा ये थर्व हैं इनके दोनों ही बच्चे काफी छोटे हैं इसलिए वो अपने माता पिता के साथ अपने घर पर ही रहते हैं तो दोस्तों आपको अभिनेता याश की पत्नी से रूबरू होकर कैसा लगा आप अपने राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवड और साथ इंडस्ट्री से जड़ी और भी ऐसी ही तमाम अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें